नमस्कार दोस्तों, मैं Ashwani_Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। ना हाल ही में क्या हुआ है कि एंड्री एर्माक जो यूक्रेनियन President है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उनके office के हेड हैं, उन्होंने बातचीत करी है भारत के NSA national security adviser Ajit Doval से। आप लोगों को ये बात तो पता ही होगी कि ajitdoval ने हाल ही में मॉस्को, लंदन और यूएसए की विजिट की थी। बहुत क्विक विजिट थी, एक एक दो दो दिन सब कहीं रुके। और वो जब मॉस्को में थे तो उन्होंने व्लादिमीर पुतिन से भी बातचीत की थी। हालांकि डिटेल किसी भी गवर्नमेंट ने जाहिर नहीं किया कि किस मुद्दे पे बातचीत हुई, बस इतना बताया गया कि एक रीजनल डिस्कशन हुई है, इसमें यूक्रेन का टॉपिक नहीं छेड़ा गया था। हालांकि उसके बाद क्या हुआ है कि अब ये जो एंड्री यरमाक हैं, इन्होंने phone call पे बात की है ajitdoval से और ये चाहते हैं कि 24 तारीख को UNGA में एक रेजुलेशन पास कराया जाएगा यूरोपियन यूनियन और यूरोपियन अलाइज की तरफ से कि ये जो वॉर हो रहा है यूक्रेन और रसिया का, इसे रोक दिया जाए। 10 पॉइंट इन्होंने निर्धारित किया है कि वो हम डिस्कस करेंगे और उसको डिस्क्लोज करेंगे। उसके ऊपर अगर रसिया सहमति जताता है तो ये वो रुक जाएगा। लेकिन उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि जो जितनी भी जगह हमारी कब्जा की है रसिया की, हम वापस लेंगे और उसके बाद में हम पीस पे बात करेंगे। और हम चाहते हैं कि कोई भी ऐसा एफर्ट जो इस वॉर को रुकवा सकता है वो करने के लिए तैयार हैं, बस हमारी ज़मीन हमें वापस मिल जाए। हम इस बात की गारंटी देते हैं कि हम एक भी इंच रशियन टेरिटरी को नहीं क्लेम करेंगे, जो हमारा था वो हमें मिल जाए। ये कहा है जो Ukrainian President office के हेड हैं, उन्होंने कॉल करके NSA Ajit Doval से और इनसे हेल्प मांगी है कि UNGA में जब वोटिंग होगी तो india सपोर्ट कर देगी। हुआ क्या था, 2022 में जब वोटिंग हुई थी तो 143 देशों ने कंडेम किया था रसिया का इन्वेजन इन यूक्रेन में, और 5 देशों में उसके अगेंस्ट में वोटिंग की थी और 35 देशों ने अब्सटेन कर दिया था, उसमें india थी। बात क्या है, इसके साथ साथ में ये भी मैटर करता है कि हाल ही में यूरोपियन यूनियन के डिप्लोमेट और ख़ास तौर से फ्रांस और जर्मनी के डिप्लोमेट ये चाह रहे हैं कि india इस बार जो UNGA में वोटिंग होने वाली है उसमें सपोर्ट कर दे यूक्रेन का और अपना स्टांस चेंज कर दे। इसी वजह से ये देखा जा सकता है, अभी लंदन से होकर NSA Ajit Doval जी आए हैं, हाल ही में जर्मनी के चांसलर india आए हुए हैं, शनिवार को ही india में आ गए हैं वो। आप ये देख सकते हो द हिंदू का ये न्यूज है जिसमें लिखा है ahead of UNGA resolution on Russia, French lobbies New Delhi for vote. French और इवन दो की जर्मनी और यूरोपीय यूनियन के भी डिप्लोमेट कनेक्ट में है इंडियन गवर्नमेंट के कि किसी तरह से इस बार इनका स्टांस चेंज करवा दें और एक बार ही सही india वोट कर दे यूक्रेन के सपोर्ट में। देखो इसके पीछे बहुत बड़ी थ्योरी है, जब india यूक्रेन के सपोर्ट में चला जाएगा तो वो लोग लिटरली इस बात को खुद ही मेंशन कर रहे हैं कि india जो ग्लोबल साउथ है उसका रिप्रेजेंटेशन करता है। ऐसे में जब india यूक्रेन के सपोर्ट में चला जाएगा तो जो 35 देशों ने अब्सटेन किया था उसमें से अराउंड 20 देश ऐसे हैं जो यूक्रेन के सपोर्ट में चले जाएंगे। वो india को ही देख के अपना वोट क्लियर करते हैं कि किस साइड में करना है। तो ये बात एंड्रियो यार्मक ने भी क्लियर कर दिया है कि हम चाहते हैं कि ग्लोबल साउथ की पार्टिसिपेशन हो और जिसमें india बहुत ही क्रिटिकल रोल निभाता है, इस वजह से india एक बार के लिए हमारे सपोर्ट में आ जाए।
तो रसिया के ऊपर दबाव बनेगा, क्योंकि रसिया और india का वैसे भी जो संबंध है काफ़ी मजबूत है। रसिया को एक बार को लगेगा कि मैं अकेला पड़ रहा हूँ, ऐसे में वो वॉर को रोक सकता है। इस वजह से वो ajitdoval जी से बातचीत उन्होंने की है और वो चाहते हैं कि india एक बार को हेल्प कर दे यूक्रेन की। द हिंदू के ही इस आर्टिकल में लिखा है कि the source said that the French and the European Union continue to hope that India will use its link with the Russian government to convince Russian President Vladimir Putin to end the war in Ukraine. और वैसे भी जो पिछले हफ्ते नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं ajitdoval जी, उन्होंने वाशिंगटन, लंदन एंड मॉस्को को विजिट किया था और उन्होंने बातचीत भी की थी टॉप लीडर्स से, इवन दो की इंक्लूडिंग प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से भी। और हाल ही में जर्मनी के चांसलर ओलफ स्कोल्ज भारत आए हैं और वो बातचीत कर रहे हैं कि किसी तरह से india कन्विंस हो जाए और एक बार को यूक्रेन का सपोर्ट कर दे। 8 दिसंबर 2021 से जर्मनी के चांसलर के रूप में कार्यरत हैं ओलफ स्कोल्ज। इससे पहले एंजेला मैर्कल थी, काफ़ी फेमस थी india में क्योंकि उन्होंने india को क्रिटिसाइज़ किया था मेडिसिन के नाम पर। कहा था india के पास इतनी कैपेसिटी ही नहीं है कि india खुद की वैक्सीन बना लेगा, और उसके बाद में काफ़ी उनको क्रिटिसिज्म झेलना भी पड़ा था। तो अब इसमें क्या है, india को कन्विंस करने की पूरी यूरोपीय यूनियन की कोशिश है और यूक्रेन की कोशिश है, इवन दो यूएसए चाहता है, सब लोग अपना दम खम आजमा रहे हैं कि india किसी तरह से अपना स्टांस बदल दे। ग्लोबल साउथ का रिप्रेजेंटेशन करता है, इस वजह से अगर india अपना स्टांस बदलेगा it's mean कि इसके साथ कम से कम 20 देश और आ जाएंगे और ऐसे में मेजोरिटी से UNGA का जो ये रेजुलेशन है ये पास हो जाएगा। देखो, india सपोर्ट करे या ना करे, ये रेजुलेशन पास होना ही होना है, क्योंकि ये प्रपोज किया जाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से, जिसमें परमानेंट 5 रहेंगे और उसके अलावा 10 जो चुन के आते हैं 2 साल के लिए वो देश रहेंगे। और उसके बाद इसको डिस्कस किया जाएगा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में। एक सौ तिरानबे देश हैं, जिसमें से 140 से लेकर 145 देश इसके सपोर्ट में ही वोट करने वाले हैं। अगर india सपोर्ट में चला जाता है यूक्रेन के तो ये नंबर 170 के आसपास चला जाएगा। अगर india विरोध में चला जाता है तो ये नंबर 120-22 के आसपास में चला जाएगा। अगर india अब्सटेन कर देता है तो 140 से लेकर 145 देश इसके सपोर्ट में रहेंगे, 30-35 देश अब्सटेन कर देंगे और 4-5 देश ऐसे भी हैं जो इसके अगेंस्ट में जाएंगे, इंक्लूडिंग रसिया। तो ये देखने वाली बात होगी। वैसे आप लोगों को क्या लगता है कि क्या india को इस बार सपोर्ट कर देना चाहिए इस रेजुलेशन का और एक बार को वो रुकवाने में पूरी तरह कोशिश india को करनी चाहिए? लिखना अपनी राय कमेंट बॉक्स में। ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।